नमस्कार, आप देख रहे हैं bole bharat, मैं हूं आपके साथ मुस्कान सिंह। आपको बता दें कि बिहार सरकार नीरज बबलू ने bjp के शीर्ष नेतृत्व से मांग की है। उन्होंने कहा है कि nda के वरिष्ठ नेता वो सम्मानित है, किसी का हक नहीं है कि कोई उनका अपमान करे। यहाँ तक कि उन्होंने मुकेश सहनी का भी समर्थन किया है। आपको बता दें कि मुकेश सहनी के बारे में उन्होंने कहा है कि अगर कोई उनके साथ भी अभद्र भाषा का यूज़ करता है तो वो गलत है। मैं मुकेश सहनी का समर्थन करता हूं। देखिए क्या है पूरी खबर।
इधर धमकी ना दे, क्या है सर ये है?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से हमारा अनुरोध है कि अविलंब इस तरह के बयान देने वाले नेताओं पर अंकुश लगाए। गठबंधन दल में शामिल हमारे तमाम वरिष्ठ नेता सम्मानित हैं और किसी को इस तरह की टिप्पणी करने का हक नहीं है कि वो गठबंधन दल में शामिल दलों के नेताओं के साथ अभद्र टिप्पणी या अभद्र व्यवहार करे। ये निंदनीय है और जो भी नेता इस तरह का कृत्य कर रहे हैं, हमें अनुरोध है भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से कि अपने नेताओं पर अविलंब रोक लगाएं।
मुकेश सहनी के साथ गलत हो रहा है। आप
निसंदेह अगर हमारे साथ nda में कोई नेता शामिल है, कोई दल शामिल है और आपके उसके आप उसके सुप्रीमो के साथ अनर्गल बयानबाजी कर रहे हैं, उनको धमकियां दे रहे हैं, ये कहीं से ठीक नहीं है।
आप लोग भी शराबबंदी कानून को वापस लेने की बात कह रहे हैं।
आप नहीं, नहीं समर्थन में है मुकेश सहनी के समर्थन।
निसंदेह nda के हर उस नेता के हम समर्थन में हैं जिस नेता के साथ कोई बदसलूकी करे, उनके साथ बदबयानबाजी करे।
अगर नहीं अगर नहीं अगर मानते हैं नहीं अगर मानते हैं तो क्या होगा सर?
मुकेश सहनी तो कह रहे हैं कि अगर हमको एक
हम
हमने स्पष्ट तरीके से कहा कि अब ये वक्त आ गया है जब nda के भीतर कोऑर्डिनेशन कमेटी बना लेना चाहिए।
मुकेश सहनी कह रहे हैं कि अगर शीर्ष।
अरे कोऑर्डिनेशन
कोऑर्डिनेशन के अभाव में ही इस तरह की बयानबाजी हो रही है। अगर कोऑर्डिनेशन कमेटी बन गई होती तो निसंदेह हम एक दूसरे पर रोक लगा सकते थे, लेकिन अभी कोई कोऑर्डिनेशन ही नहीं है, जिसका नतीजा ये हो रहा है कि जिसे जो मर्जी आ रहा है वो उस तरीके का बयान दे रहा है।
कोऑर्डिनेशन कमेटी नहीं होने के कारण महागठबंधन से हम अलग हुई थी।
जी देखिए, हमने स्पष्ट तरीके से कहा कि आज जो मुकेश सहनी जी के साथ जिस तरीके की बयानबाजी उनको लेकर हो रही है वो निंदनीय है, जिसकी जितनी भी भर्त्सना की जाए वो कम है।
बीज
मुकेश सहनी जी nda के एक सम्मानित नेता है और उनके ऊपर में इस तरह की टिप्पणी कहीं ना कहीं से nda को कमजोर करने की कोशिश की जा रही है।
आई, आईना आप लोगों को भी दिखाया जा रहा है।
bjp के मंत्री कह रहे
हमें कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन हमें आईना दिखा रहा है। आसमान में अगर कोई थूकने की कोशिश करता है तो उसे नहीं मालूम है कि थूक गिर के उनके मुंह पर आएगी।
bjp के मंत्री कह रहे हैं कि मांझी जी की अब उम्र हो गई है, इसलिए जुबान फिसल जाती है कई मुद्दों पर।
bjp को थोड़ा सा घमंड हो गया है क्या चौहत्तर सीटों के कारण?
कई मुद्दे पर तो आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी की भी जबान फिसल जाती है। इसका मतलब क्या है कि नरेंद्र मोदी जी को राजनीति से संन्यास लेना चाहिए?
जो नेता इस तरह का बयान दे रहे हैं उन्हें कम से कम नरेंद्र मोदी जी के 100 स्पीच को सुनना चाहिए। 100 स्पीच में 90 भाषणों में कहीं ना कहीं से गलतियां होती हैं, तो क्या हम उनको कहेंगे कि मोदी जी राजनीति छोड़ दीजिए? जो नेता इस तरह का अनर्गल बयान देते हैं, हमने पूर्व में भी कहा और फिर कह रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी के शीर्ष नेतृत्व से अनुरोध है कि वैसे नेता पर कार्रवाई करें।
आप लोगों ने कहा शराबबंदी को जो है खत्म होनी चाहिए, करनी चाहिए। उमेश कुशवाहा प्रदेश अध्यक्ष हैं जदयू जदयू के, वो कह रहे हैं कि ये जन विरोधी लोग हैं जो इस तरह से मांग कर रहे हैं।
तो अगर जन विरोधी बात है तो देश की सरकार को कहें, देश में nda की सरकार है, उमेश कुशवाहा जी के जो नेता हैं वो केंद्र में मंत्री बने हुए हैं, केंद्र सरकार पूरे देश में शराबबंदी लागू कर दे, किसने रोका है भाई? अगर जनता के साथ ये कानून है तो पूरे देश में शराबबंदी हो जानी चाहिए, हम उसके पक्षधर हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि शराबबंदी की आड़ में जहरीली शराब बेचा जाए और जहरीली शराब पी करके बिहार की आवाम मरे।
दानिश दानिश जी एक आखिरी सवाल है, क्या लगता है जिस तरीके से nda में पूरा प्रकरण चला, अब नीतीश कुमार जी को आगे एक्शन लेना चाहिए?
इसलिए हमने समीक्षा की बात करी है। हमने निसंदेह, चूंकि ये विवाद तब बढ़ा है जब माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी कोरोना से संक्रमित हो गए हैं, हमें पूर्ण विश्वास है कि माननीय मुख्यमंत्री इस मामले में हस्तक्षेप करेंगे तो तमाम विवाद का सलटा लिया जाएगा।
ऐसे ही तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहें, bole bharat देखते रहें। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब, लाइक और शेयर नहीं किया है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।